हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज की क्लास नंबर एट शुरू करते हैं अपन। नेक्स्ट क्लास, जहां पर आज फिर अपन कुछ इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को जानेंगे। आज के कौन से कॉन्सेप्ट हैं? कल मैं आपको फिक्स प्रीपोजिशन से रिलेटेड कुछ बातें बता रहा था, तो उसी क्रम में आज भी हम कुछ फिक्स प्रीपोजिशन से रिलेटेड ही बातें करेंगे। फिक्स प्रीपोजिशंस या फिर आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा प्रीपोजिशन है, और इसी से रिलेटेड हम सारे कॉन्सेप्ट आज डिस्कस करने वाले हैं। तो फिक्स प्रीपोजिशन ज़्यादा टारगेट रहेगा अपना, और बाकी प्रीपोजिशन से रिलेटेड सारी बातें आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फिक्स प्रीपोजिशन से रिलेटेड क्या है? जैसे एक हमारा प्रीपोजिशन है एग्री, एक वर्ड है क्या? एग्री। एग्री के साथ दो प्रीपोजिशन होते हैं, एग्री विथ भी होता है और एग्री टू भी होता है। एग्री का अर्थ क्या होता है? सहमत होना। सहमत होना अगर किसी पर्सन से है तब हम एग्री विथ का प्रयोग करते हैं, और अगर किसी थिंग की बात होगी तो फिर हम एग्री टू का यूज़ करते हैं। इसको अपन एग्जाम्पल से समझ लें तो जैसे my teacher, my teacher, my teacher is agree, my teacher is agree with me, मेरा टीचर मुझसे सहमत है। तो यहाँ पर एग्री के साथ विथ क्यों आया हो? क्योंकि यहाँ पर मी पर्सन है। पर्सन होता है जब विथ का प्रयोग किया जाता है। टू का यूज़ कब किया जाता है? जब यहाँ पर सेंटेंस में थिंग की बात हो तब। जैसे अगर अपन इस तरह से लिखें, he is, he is agree, he is agree to my proposal, और वह मेरे प्रस्ताव से सहमत है। तो यहाँ पर एग्री टू होगा क्योंकि प्रपोजल है, अब पर्सन नहीं है, तो एग्री के साथ यहाँ पर हम टू का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा कंसेप्ट एग्री से रिलेटेड था, एग्री के साथ विथ भी होता है और टू भी। इसी तरह अगर हम बात करें यहाँ पर दो प्रीपोजिशन, एक तो बाय और एक विथ की। बाय और विथ प्रीपोजिशन की बात करें तो यहाँ पर इनके लिए क्या बातें अपने को ध्यान में रखनी है। सबसे पहले तो बच्चों आपको ये देखना है कि बाय का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है। सबसे पहला, अगर कोई काम किसी पर्सन के द्वारा होता है, मतलब कोई काम किसी व्यक्ति के द्वारा होगा तो फिर आपको बाय का यूज़ करना है।
और दूसरी बात, अगर अपने घड़ी से कोई टाइम बताने की बात कर रहे हैं, अगर हम टाइम बताएंगे घड़ी से तो भी अपने को किसका यूज़ करना है, बाय का। इसके अलावा किसी चीज़ का रेट बता रहे हैं, किसी चीज़ का रेट यानी कि किसी चीज़ की दर बताएंगे तब भी अपन को बाय का यूज़ किया जा करना है। तो बाय के यूज़ क्या क्या है? बाय के यूज़ हैं टाइम बताने के लिए, पर्सन के लिए, कोई काम किसी पर्सन के द्वारा होता है तो, और रेट बताने के लिए। जैसे एग्जांपल की बात करें, घड़ी से टाइम कैसे बताएंगे अपन, ऐसे बोलेंगे it is, it is ten o'clock, it is ten o'clock in my watch, it is ten o'clock in my watch. अगर अपन इस तरह से देखेंगे तो यहाँ पर इन का यूज़ नहीं किया जा सकता, क्योंकि घड़ी से समय बताने के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर इन के बदले आपको यूज़ करना है बाय का। It is ten o'clock by my by my watch होना चाहिए, it is ten o'clock in my watch गलत होगा। और कोई काम किसी पर्सन के द्वारा होता है तब भी अपन बाय का यूज़ कर सकते हैं। जैसे this letter, this letter is written by me, this letter is written by me, ये पत्र मेरे द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पर हम बाय का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पहला एग्जाम्पल था हमारा घड़ी के द्वारा समय बताना, दूसरा काम कोई काम किसी पर्सन के द्वारा हो रहा है तब, और रेट बताने के लिए भी हम बाय का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर अपन ऐसे बोलें कि mangoes, mangoes are selling, mangoes are selling by twenty rupees per K G, twenty rupees per K G, तो यहाँ पर हम बाय का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम रेट बता रहे हैं, दर बता रहे हैं। तो रेट बताने के लिए, दर बताने के लिए अपन किसका यूज़ करते हैं, बाय का। और विथ की बात करें अगर हम सेंटेंस में, विथ का काम क्या होता है, एक तो किसी इंस्ट्रूमेंट से अगर कोई काम हो, इंस्ट्रूमेंट किसको बोलेंगे अपन, इंस्ट्रूमेंट बोलेंगे किसी उपकरण को। किसी उपकरण से अगर कोई काम होता है तो अपन विथ का यूज़ करेंगे। अगर किसी पर्सन के द्वारा होता है जब तो बाय का यूज़ करते हैं। अगर किसी सेंटेंस में कोई काम किसी इंस्ट्रूमेंट से होता है तो अपन विथ का यूज़ करते हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल ये हो सकता है, I cut vegetables, I cut vegetables with knife, I cut vegetables with knife, तो यहाँ पर नाइफ उपकरण है, इंस्ट्रूमेंट है, इसलिए हम यहाँ पर विथ का प्रयोग करेंगे। अगर बच्चों आप बाय का प्रयोग करोगे तो ये गलत हो जाएगा। I cut vegetable by knife करोगे ये तो गलत हो जाएगा, क्योंकि बाय तब यूज़ किया जाता है जब कोई काम किसी पर्सन के द्वारा हो। यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट के द्वारा कोई काम हो रहा है तो यहाँ पर विथ का यूज़ किया जाएगा। यहाँ पर बाय लिखते ही आपका सेंटेंस गलत होगा। हाँ, एक इस तरह का एग्जाम्पल और याद रख लो, जैसे I wrote this letter, I wrote this letter, I wrote this letter in blue ink, blue ink. अगर इस तरह इंक की बात हो तब ना तो बाय आएगा ना विथ आएगा, तब यहाँ पर प्रीपोजिशन इन का यूज़ किया जाएगा। यहाँ पर प्रीपोजिशन क्या आएगा, इन। और इसके अलावा विथ का प्रयोग होता है साथ साथ के अर्थ में, कोई किसी के साथ की बात हो तब भी अपन विथ का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे he is going to Jaipur, he is going to Jaipur, he is going to Jaipur with his friends, with his friends, वह जयपुर जा रहा है अपने दोस्तों के साथ। तो यहाँ पर विथ का इस तरह से यूज़ किया जा सकता है। तो आज का हमारा एक कॉन्सेप्ट कौन सा है, एग्री, और एक हमें बाय और विथ के यूज़ को समझा। और भी देखते हैं अपन और कॉन्सेप्ट क्या है इसके अलावा। इसके अलावा अब हम बात करेंगे किसकी, एक तो अबाउट की, एक हम बात करेंगे अबाउट की, एक हम बात करेंगे अगेंस्ट की, अगेंस्ट, और एक हम बात करेंगे अराउंड की, अराउंड। ये देखो एक सी शक्ल कैसे लग रहे हैं, इसलिए इन तीनों के रिलेटेड जो रूल हैं अपने को समझने हैं। अबाउट कहाँ यूज़ होता है, अगेंस्ट कहाँ यूज़ होता है और अराउंड कहाँ यूज़ होता है, तीनों को देख लेते हैं। लाइन सीधी खींचने की करते हैं कोशिश, सीधी या टेढ़ी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपके नंबर सीधे आने चाहिए बस। तो यहाँ पर अपने एक दूसरी लाइन खींच रहे हैं, लाइन टेढ़ी सीधी से कोई मतलब नहीं बच्चों, बस आपके नंबर अच्छे आने चाहिए। तो यहाँ पर हम बात किसकी कर रहे हैं अब, अब हम बात कर रहे हैं कि अबाउट के क्या यूज़ हैं, अगेंस्ट के क्या यूज़ हैं और अराउंड के क्या यूज़ हैं। अराउंड, अबाउट, अगेंस्ट तीनों के क्या यूज़ हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे, वाइट कलर यूज़ करते हैं। सबसे पहला, सबसे पहला इसका रूल है कि अबाउट का यूज़ कब होता है। अबाउट का यूज़ होता है लगभग के अर्थ में। जैसे He will come, he will come about six P M, वह लगभग छः बजे आएगा। तो लगभग के अर्थ में अपन इस तरह से यूज़ कर सकते हैं अबाउट का। जैसे there are, दूसरा एग्जाम्पल क्या हो सकता है, there are about, there are about fifty students, fifty students, there are about fifty students in this class, in this class. तो यहाँ पर भी अबाउट का यूज़ कर सकते हैं अपन। दूसरा अबाउट का क्या यूज़ होता है, अबाउट का यूज़ होता है के बारे में। हिंदी अर्थ होता है के बारे में, के बारे में। तो इसका क्या यूज़ है, जैसे I don't know about him, I don't know about him, मैं उसके बारे में नहीं जानता हूँ। तो अबाउट का यूज़ हमने यहाँ पर इस तरह से किया। और दोस्तों यहाँ पर ना आप ऑफ का भी प्रयोग कर सकते हो, ये भी गलत नहीं होगा। I don't know of him अगर आप इस तरह से भी बोलते हो ना तो भी सेंटेंस सही होता है, और I don't know about him बोलते हैं तब भी सेंटेंस सही होता है, तब कोई मिस्टेक नहीं है। तीसरा यूज़ क्या है इसका, तीसरा यूज़ है गतिशील होना, अर्थात मूवमेंट में होना, ठीक है, मूविंग वाली कंडीशन में होना, गतिशील किंतु दिशा निश्चित नहीं, किंतु दिशा निश्चित नहीं। कोई वस्तु, कोई चीज, कोई व्यक्ति अगर गतिशील है लेकिन किस दिशा में है ये निश्चित नहीं है, तब भी हम अबाउट का यूज़ करते हैं। जैसे एग्जाम्पल है he is, he is travelling, he is travelling about the world, about the world. इसका अर्थ यह है कि वह संसार की यात्रा पर है। अब संसार के किस देश में है ये निश्चित नहीं है, तो इस तरह से हम अबाउट का यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ यूज़ क्या है अबाउट का? फोर्थ यूज़ है इसका कि रिसेंटली अगर कोई काम होने वाला होता है, रिसेंटली हिंदी में क्या बोलेंगे, हाल ही में, हाल ही में, हाल ही में होने वाले काम के लिए अपन अबाउट का यूज़ करते हैं। जैसे he is, he is about to die, about to die, वह हाल ही में मरने वाला है। या फिर our exams are about to begin, हमारे एग्ज़ाम हाल ही में शुरू होने वाले हैं। तो निकट भविष्य में कोई काम करना होने वाला होता है, रिसेंटली में कोई काम होने वाला होता है, उसके लिए अपन अबाउट का यूज़ करते हैं। अच्छा चलिए अब बात करते हैं अगेंस्ट की। अगेंस्ट का यूज़ क्या है? अगेंस्ट का एक यूज़ तो होता है कोई किसी के विरोध में होता है तब, जैसे he is, he is against me, he is against me, In the election, in the election, वह इलेक्शन में मेरे अगेंस्ट है, he is against me in the election, तो विरोध में आता है इसका यूज़। और दूसरा इसका यूज़ होता है सपोर्ट के लिए। सपोर्ट के बच्चों दो अर्थ होते हैं बच्चों, एक अर्थ होता है इसका सहारा और एक सपोर्ट का अर्थ होता है समर्थन। तो जब इसका अर्थ सहारा होता है तभी हम अगेंस्ट का यूज़ कर सकते हैं। अगर इसका अर्थ समर्थन है तब हम इसका यूज़ किस, कौन से प्रीपोजिशन का यूज़ करेंगे, बिहाइंड का। सपोर्ट के दो अर्थ हैं, सहारा और समर्थन। अगर सपोर्ट का अर्थ सहारा है तभी आप अगेंस्ट का यूज़ करते हो, अगर सपोर्ट का अर्थ समर्थन है तब बिहाइंड का यूज़ होगा। जैसे एग्जाम्पल से समझिए आप, जैसे अगर मैं ऐसे बोलूं कि put this pole, put this pole against, against this wall, this wall, कि इस पोल को इस वॉल के साथ लगा दो, तो यहाँ पर बात सहारे की हो रही है। मान लो कि ये कोई दीवार है और यहाँ पर किसी पोल को लगाने की बात कर रहे हैं, इस पोल को इस दीवार के सहारे लगाने की बात कर रहे हैं, तो सहारे के लिए अपन अगेंस्ट का यूज़ करते हैं। और बिहाइंड जो होता है ना वो समर्थन के रूप में यूज़ होता है, तो अपन ऐसे कह सकते हैं the whole village, the whole village was behind, the whole village was behind me in the election. सारा गांव इलेक्शन में मेरे बिहाइंड था, अर्थात समर्थन में था, अर्थात सपोर्ट में था। अब बात करते हैं अराउंड की। अराउंड का एक अर्थ होता है चारों ओर, चारों ओर, इस तरह से। जैसे अगर अपन इस तरह से लिखें there are, there are a lot of trees, a lot of trees around, around this temple, इस टेम्पल के चारों ओर बहुत सारे पेड़ हैं। There are a lot of trees around this temple. और अर्थ के लिए अपन क्या यूज करते हैं, the earth. इस तरह से एग्जाम्पल होता है ना एक, the earth moves, the earth moves round the sun, round the sun, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, तब तो अपन राउंड का यूज करते हैं। और इस तरह से यहाँ पर अराउंड, दोनों में फ़र्क क्या हुआ, दोनों में फ़र्क ये हुआ कि मान लो कि ये कोई मंदिर है, मान लो जी, मान लीजिए कि ये कोई मंदिर है और इसके चारों तरफ पेड़ है, तो पेड़ तो स्थिर है ना, जब कोई चीज़ चारों ओर वो स्थिर हो तब तो अराउंड का यूज़ होता है। और ये सूर्य है, ये सूर्य है और पृथ्वी इसके चारों ओर चक्कर लगाती है, तब उस कंडीशन में पृथ्वी जो है वो स्थिर नहीं है, घूम रही है, तो उस कंडीशन में अपन राउंड का यूज़ करते हैं।
और चारों ओर के अर्थ में इस तरह से हम अराउंड का यूज़ होता करते हैं और इस तरह से राउंड का यूज़ होता है। और अराउंड का एक अर्थ करीब करीब भी होता है, जैसे he will come here around six P M, जैसे यहाँ पर हमने यूज़ किया था वैसे अराउंड का भी यूज़ हम कर सकते हैं। तो ये थे आज की कुछ इंपॉर्टेंट बातें और आपकी ये क्लास अगली है। डेली आपको एक शॉर्ट एंड स्वीट क्लास मिलेगी, तो आप चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के बीच शेयर ज़रूर करें। अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अच्छा नहीं लगे तो आप इसको डिसलाइक करके चले जाएं।